दोस्तों, पिछले चार से पाँच महीनों में मैंने अपने जितने भी मेरे यूट्यूब वीडियोस शूट किए हैं, बनाए हैं, अपलोड किए हैं यूट्यूब के ऊपर, उन सभी पे मैंने इसी माइक्रोफोन को यूज़ किया है। यह है एस इलेक्ट्रॉनिक की तरफ से आने वाला condenser microphone X1A। देखते हैं दोस्तों इस वीडियो में इसका क्विक रिव्यू। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया, इस माइक्रोफोन को मैं यूज़ कर रहा हूँ पिछले चार से पाँच महीनों से। तो इसके जो मेन मेन स्पेसिफिकेशन जो मुझे पसंद आई, एकदम आसान भाषा में मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। और अगर आपको डीप में जानना है इसकी टेक्निकल फीचर्स तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चेक कर सकते हैं। इसकी प्राइस रेंज जो मुझे बहुत बेहतर लगी, ये आप माइक्रोफोन आपको अमेज़न के ऊपर ऑनलाइन आठ हज़ार रुपये में मिल जाता है। ये एक प्रो इक्विपमेंट है, इसलिए ऐसे सभी इंस्ट्रूमेंट के पैसे लगते हैं। लेकिन अगर इसके जो स्पेसिफिकेशन है और इसके साथ अगर हम अदर ब्रांड को कंपेयर करें तो ये मेरे हिसाब से बेस्ट बजट condenser microphone है। इसकी जो कंप्लीट बॉडी है वो मेटल की बनी हुई है, जिससे ये आपकी आवाज़ बहुत ही रिच क्वालिटी में कैप्चर करती है, रिकॉर्ड करती है, कोई इसमें प्लास्टिक यूज़ नहीं है। मेन दूसरी चीज़, इसमें आपको पॉप फिल्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी विल्ड सील्ड है बाय डिफ़ॉल्ट, जिससे आपकी आवाज़ को ऑलरेडी फिल्टर करके रिकॉर्ड करता है। कुछ टेक्निकल बातें करें तो इस माइक्रोफोन का जो पोलर पैटर्न है वो कार्डियोड है, मतलब आ, सामने की तरफ से इसकी जो रिकॉर्डिंग कैपेसिटी वो हंड्रेड परसेंट है, और जैसे जैसे मैं इसके लेफ्ट राइट जाता हूँ तो वैसे वैसे इसका रिकॉर्डिंग लेवल कम होता जाता है। आप इस डायग्राम से समझ सकते हैं। इस माइक्रोफोन के ऊपर जो आपको कुछ फीचर्स दिखते हैं उसमें जो मुझे सबसे फेवरेट लगा वो मैं आपको बताता हूँ। अभी जो मेरी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है वो जीरो डी में हो रही है, और जैसे ही अगर मैं इसको माइनस ट्वेंटी डी बी में करता हूँ तो इसकी ये जो माइक्रोफोन की कैपेसिटी है वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाती है। मतलब फिर ये माइक्रोफोन बहुत सारे लाउड इंस्ट्रूमेंट, लाउड चीज़ों को भी रिकॉर्ड करने के लिए कैपेबल हो जाता है। अगर जैसे समझ लीजिए मैं ज़ोर ज़ोर से मेरे को नंगारे बजाने हैं और माइक को करीब रखना है तो भी माइनस ट्वेंटी डेसिमल में ये एकदम अच्छी क्वालिटी में आपके साउंड को रिकॉर्ड कर पाएगा। जैसे मेरी आवाज़ अभी रिकॉर्ड हो रही है जीरो डी में, और मैं इसको जैसे ही माइनस ट्वेंटी डी में रिकॉर्ड करता हूँ तो आपको भी मेरी आवाज़ धीरे सुनाई दे रही होगी, क्योंकि मैं एकदम नॉर्मल आवाज़ में बोल रहा हूँ। लेकिन वहीं अगर मैं ज़ोर से बोलूँ तो मेरी आवाज़ आपको नॉर्मल सुनाई दे रही है। आप मतलब समझिएगा फिर से वीडियो को देख के, लेकिन मैं इसको फिर से जीरो डी में कर देता हूँ। मतलब आपको अगर लाउड इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड करना है तो भी आप इस माइक्रोफोन से रिकॉर्ड कर सकते हो। एक फीचर और है जिससे एक तो फ्लैट है और एक लो कट है, जिससे आप इसका ई क्यू पैरामीटर सेट कर सकते हो। अगर बहुत सारे अगर आप ऐसे इक्विपमेंट्स और अगर ऐसी आवाज़ से माइक्रोफोन में रिकॉर्ड करते हो तो। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपने डी ए डब्ल्यू में ही इन सब चीज़ों को छेड़ें, क्योंकि उसमें आपको और बारीकी से ऑप्शंस मिल जाते हैं। दोस्तों, बेहतर ऑडियो क्वालिटी रिकॉर्ड करने के लिए दो चीज़ें आपको चाहिए। एक तो आपको अच्छा माइक चाहिए, जो कि ये है। अभी जैसे कि आप देख सकते हो मेरा रूम खाली है लगभग, जो दीवारें हैं वो एकदम सपाट फ्लैट है। इससे मेरे कमरे में बहुत सारे रिफ्लेक्शंस हैं और एको भी है, लेकिन कुछ हद तक ये माइक्रोफोन कम कर रहा है। लेकिन उसकी जगह अगर मेरे कमरा पूरा अगर एकॉस्टिकली ट्रीट हो, जिसको मैं अभी कराऊंगा कुछ दिनों में, लेकिन वो थोड़ा काफ़ी महंगा पड़ता है सिस्टम। लेकिन SE इलेक्ट्रॉनिक का ये गैजेट है RF-X, ये एक ऐसी सील्ड होती है जो आपके माइक्रोफोन की तरफ लगती है, जिससे आपके कमरे के जो रिफ्लेक्शंस हैं उसे आप कम कर सकते हो और अपने ऑडियो क्वालिटी को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हो। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ये है SE इलेक्ट्रॉनिक का RF-X और तो दोस्तों ये है SE इलेक्ट्रॉनिक का RF-X Reflection Filter, जिसे आप अपने माइक के साथ माउंट कर सकते हो और अपने कमरे में जो रिफ्लेक्शन है उनको भी आप कम कर सकते हो। ये कुछ इस तरीके से माउंट होता है और फिर आपके माइक्रोफोन के साथ और भी अच्छी तरीके से आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हो। दोनों की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब देखते हैं इस माइक्रोफोन के साथ कुछ इंस्ट्रूमेंट का साउंड टेस्ट। अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ SE इलेक्ट्रॉनिक के condenser microphone X1A। इसके साथ मैंने लगाया है रिफ्लेक्शन फिल्टर जो कि है SE इलेक्ट्रॉनिक का RF-X। मैं रिकॉर्ड करूँगा इसमें मोरसंग जो कि है एक फोक इंस्ट्रूमेंट। अभी मैं रिकॉर्ड करूँगा खड़ताल, जिसका साउंड एकदम शार्प होता है मंजीरे की तरह। ये भी एक फोक इंस्ट्रूमेंट है। इसके लिए मेरे को खड़ा होना रहेगा तो इसमें मेरा सर नहीं दिखेगा, हेरा फेरी जैसा। तो दोस्तों होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरे पर्सनल ओपिनियन से ये मेरे लिए best microphone है अब तक का, जिस समय मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें मैं वो सारी चीज़ें कर सकता हूँ जो कि एक माइक्रोफोन में होनी चाहिए, है ना। और इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है वो भी आपको कैसी अच्छी लगी आप मेरे को नीचे कमेंट में बताइएगा। और ये कमरा और अच्छी तरीके से ट्रीट होगा तो और अच्छी तरीके से क्वालिटी इसमें इंक्रीज होगी। लेकिन मुझे अब तक पर्सनली मैं खुद सेटिस्फाइड हूँ इसकी क्वालिटी से। होप आप भी रहेंगे। जो भी आपको इसके कुछ अगर स्पेशल स्पेसिफिकेशन अच्छा लगे नीचे मेरे को कमेंट में बताएं। कोई सवाल है तो पूछें, कोई भी डीप में जानकारी चाहिए और टेक्निकल चीज़ों के बारे में तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है द इन्वेंट्री की, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। इसी मॉडल का और भी ज़्यादा स्पेसिफिकेशन और भी ज़्यादा फीचर अच्छे से टेक्निकल भाषा में, ठीक है। मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्ते।